व्यापारी इंद्र हिसारिया की दुकान पर फायरिंग करने वाले तीन आरोपी को पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया। SP अजय सिंह राठौड़ ने बताया कि तीनों को बीकानेर पुलिस, जयपुर कमिश्नरेट पुलिस और सहयोग से गिरफ्तार किया गया। आरोपियों से लॉरेंस बिश्नोई गैंग की भूमिका के बारे में भी पूछताछ की गई। प्रारंभिक जांच में फिरौती के लिए दहशत फैलाने के लिए फायरिंग करने की बात सामने आई है। सोशल मीडिया पर घटना की जिम्मेदारी लेने वाले ऋतिक बॉक्सर ने पहले भी व्यापारी इंद्र हिसारिया को फिरौती के लिए धमकी दी थी और इस मामले में उसके पांच साल की सजा भी सुनाई गई। SP ने इंडिया न्यूज़ से खास बातचीत की थी। व्यापारी के प्रतिष्ठान पर फायरिंग का ये पूरा मामला। इस पूरे मामले पर हमारे संवाददाता कुलदीप शर्मा ने SP अजय सिंह से खास बातचीत की, आपको सुनाते हैं।
हनुमानगढ़ जिले में फायरिंग कर कर फिरौती मांगने के एक मामले में पुलिस ने त्वरित कार्रवाई करते हुए जहां 12 घंटे में एक बदमाश को राउंड अप किया और उसके बाद उसकी निशानदेही पर जिस जो पहचान करवाई, उसके बाद जो है दो और लोगों को पहचान की गई। फिर उसके बाद पुलिस ने महज चौबीस घंटे में तीनों बदमाशों को गिरफ्तार कर लिया। हमारे साथ जिला पुलिस अधीक्षक है डॉक्टर अजय सिंह, उनसे जान लेते हैं। सबसे पहले सवाल ये भी फायरिंग हुई, अचानक से बदमाशों ने फायरिंग की और एक, लेकिन आपने 24 घंटे में इसको ट्रेस कर दिया। सबसे पहले मैं ये जानना चाहूँगा कैसे ट्रेस हुआ, कैसे संभव हुआ?
जैसे ही घटना की जानकारी मिली, सबसे पहले हमने एसएचओ को इंटीमेशन किया कि इमीडिएटली पहुंचो। सीओ भी वहाँ पहुँचे, मैं भी तुरंत मौके पे पहुँचा, मौके का मुआयना किया गया और तुरंत ही टीमों का गठन करके उनको काम पे लगाया गया। उसको तैयार करने के लिए हमने टोटल बारह टीमें फील्ड पे नियुक्त की और उन टीमों से रेगुलर मैं कोऑर्डिनेशन, मैं खुद अभय कमांड सेंटर में बैठ के ढाई घंटे तक वहाँ कोऑर्डिनेट करता रहा और जो जो इनपुट हमें आते रहे उनको तुरंत वेरीफाई कराते रहे।
नहीं, बताया जाता है जिस प्रकार से वो भागे, उनका भागने का तरीका क्या पहले से रेकी थी या क्या था ऐसा?
टारगेट पहले से फिक्स था इनका, जो पूछताछ में अब तक जानकारी में आया है। रेकी इन्होंने शाम को ही की थी। शाम को आकर के और युद्धवीर और जाकिर हुसैन ये दोनों रेकी करके गए थे। तीसरा जो शूटर है महकदीप, ये सुबह ही आया है बस से और सुबह आकर के इसने सीधे वारदात को अंजाम दिया। रेकी रात को हो चुकी थी।
जिस प्रकार से ये भागे, इनको भागने का समय मिला, पीलीबंगा के कुछ अधिकारियों पर गाज गिरी है, उनका क्या कारण रहा?
संगरिया में बेसिकली जो हमने यहाँ से विजुअल्स भेजे थे संगरिया को, तो एसएचओ संगरिया के द्वारा उनको वेरीफाई करने के लिए एक एएसआई को दिया गया। उसने प्रॉपर वेरीफाई नहीं किया, प्रॉपर कंपैरिजन नहीं किया और रतनपुरा टोल नाके के गलत विजुअल्स से उन्होंने उसको तुलना करके और टीम्स का मोबिलाइजेशन करा दिया, जिससे हमारी एनर्जी भी वेस्ट हुई और हमारा काफ़ी समय भी वेस्ट हुआ। उसके बाद में इन लोगों को जब पकड़ा गया और इनसे पूछताछ जब की गई तो पता चला कि ये लोग जब पीलीबंगा से निकले थे तो उस समय पीलीबंगा के वहाँ केवल दो कर्मचारी मौजूद थे और नाकाबंदी में इनको रोका ही नहीं गया, जबकि उससे पहले हम कंट्रोल रूम के माध्यम से और पर्सनली भी फ़ोन करके नाकाबंदी का निर्देश दे चुके थे। और उन निर्देशों के बावजूद अगर पुलिस प्रॉम्प्ट होकर कार्रवाई नहीं करती, अगर प्रॉपर नाकाबंदी रही होती तो शायद पीलीबंगा में उस समय ही ये पकड़े जाते और ये वारदात तीन चार घंटे में ही सॉल्व हो सकती थी।
अब जैसे आपने टीमें बनाई, डीएसटी की टीम भी रही, उसमें अगर बात करें हनुमानगढ़ पुलिस के अलावा किन किन का योगदान इसमें रहा और कितनी मुश्किलों का सामना करना पड़ा?
देखिए, हनुमानगढ़ पुलिस की जो 12 टीमें काम कर रही थी उनमें से जहाँ जहाँ हमें इनपुट आ रहा था हम टीम भेज के वेरीफाई करा रहे थे। साथ में ही हमने बीकानेर पुलिस से संपर्क करके वहाँ additional SP mister Amit Budania को हमने टास्क दिया कि ये हमारे पास इनपुट है, इसको प्लीज़ वेरीफाई कराइए और एक आप अपनी भी टीम लगाइए। तो एस एच ओ छतरगढ़ को भी उन्होंने लगा दिया। तो उस टीम ने इनपुट वेरीफाई करके पहला जो आरोपी हमने दस्तयाब किया जाकिर, वहाँ से हमें मिला। और जयपुर में श्रीमान A D G A D C P Ajay Pal ji Lamba हैं, उनसे संपर्क करके और उनसे मदद मांगी तो उन्होंने तुरंत अपने जो उनकी सी एस टी जो टीम है उसको तुरंत इमदाद में दिया। साथ में जो लोकल थाने जहाँ जहाँ हम चाह रहे थे वहाँ सब उन लोकल एस एच ओज़ ने मदद की। तो पूरा एक पुलिस का एक टीम वर्क था जिसमें हमारी टीम है प्लस कमिश्नरेट की टीम है प्लस बीकानेर की टीम है, रेगुलर काम कर रही थी और उससे ये सफलता मिल पाई।
महज बारह घंटे में एक को दस्तयाब कर लेना, उसके बाद चौबीस घंटे में तीनों बदमाश पकड़े जाना, क्या कहेंगे, सबसे ज़्यादा श्रेय किसको देना चाहेंगे?
देखिए, इस का मैं श्रेय पूरी राजस्थान पुलिस को देना चाहूँगा। बेसिकली ये सब टीम वर्क है, केवल अकेला कोई व्यक्ति क्रेडिट लेना चाहे वो संभव नहीं है। मेरा कांस्टेबल भी उतनी शिद्दत से लड़ रहा था जितनी शिद्दत से मैं कोशिश कर रहा था। कमिश्नरेट टीम भी उसी शिद्दत से काम कर रही थी जिस शिद्दत से मैं काम कर रहा था। सिमिलरली बीकानेर पुलिस भी वैसे ही काम कर रही थी। तो इसका श्रेय पूरे ऑर्गेनाइजेशन को, पूरी राजस्थान पुलिस को और हमारे जो पुलिस के मुखिया हैं श्रीमान उमेश मिश्रा साहब, जिन्होंने कानून व्यवस्था के लिए बिल्कुल अपराध और कानून व्यवस्था के लिए जीरो टॉलरेंस है उनका कि किसी भी सूरत में कानून व्यवस्था नहीं बिगड़नी चाहिए, किसी भी सूरत में संगठित अपराध के खिलाफ सख्त कार्रवाई होनी चाहिए। तो कहीं ना कहीं हमारे जो मुखिया हैं उनके निर्देशन में पूरा पुलिस फोर्स अच्छा काम कर रही है और ये पूरी राजस्थान पुलिस की एज ए टीम सफलता है।
ये थे हमारे साथ जिला पुलिस अधीक्षक डॉक्टर अजय सिंह, जिन्होंने साफ तौर पर कहा भी ये सिर्फ एक, अगर मैं क्रेडिट की बात करूं तो सिर्फ एक कांस्टेबल की बात या फिर एक पुलिस अधीक्षक की बात नहीं की जा सकती। यहाँ पर मेरे कांस्टेबल से लेकर तमाम जो एसएचओ थे, एएसआई थे, तमाम जो पुलिसकर्मी थे, वो उतनी शिद्दत के साथ इस काम में लगे हुए थे जितनी शिद्दत के साथ मैं लगा हुआ था। इन्होंने सीधे तौर पर कहा भी राजस्थान पुलिस में जो डीजीपी उमेश मिश्रा की तरफ से जो अभियान चलाया गया था, उसी अभियान को सफल करने में पुलिस कामयाब रही और चौबीस घंटे में ही इन्होंने तीनों बदमाशों को पकड़ लिया और यही पुलिस की सबसे बड़ी कामयाबी है। और एक बार फिर से हनुमानगढ़ में पुलिस का इकबाल बुलंद हुआ है। हनुमानगढ़ से मेरे सहयोगी गुरुदेव सैनी के साथ कुलदीप शर्मा, इंडिया न्यूज़।